हलो राम्रा मेरे मिश्ट्री बाईयो मैं आज आपको एक राय देना चाहता हूं कि जब भी आप बैड बनाए तो वो खुद बनाए कि खुद बनाते है ना तो उसमें को इसक नहीं रहती जिस तरह हम हैलपरो माई पे छोड़ देते हैं और जब हमें उंचाई की पैड बनानी होती है तो हमें उसमें दिक्ट भी आ सकती है ऐसे आ सकती है कि क्योंकि हैलपरों को पूरा पता नहीं होता है विचारों को हम कहते हैं वो संका मान कर पैर तो बना देंगे वाकि उसमें रिस्सक होती है तो इसलिए एक काम करना जरूरी होता है इसमें आप टैम लग देए अ कि जब आप बढ़ाओ तो खुद बढ़ाओ ताक कि उसमें कोई रिष्ट नहीं होती और आपकी सोख समझ के पैड बढ़ाओ इस तरह मैंने यह बढ़ाओ तो यह कम से कम जमीन से कम से कम यह 30 पुते उंचाई हैं तो इसकी पैड मैंने खुद मनाई हैं तो मैं आपको यह इस तो वो काम आपता बिरूबर रहेगा ताकि हमें बेह नहीं आएगा च्योंकि जब हम पैड़ का काम सही होगा तब काम सारा मारा सही होगा तो मैं अब ये 3D की दिवार की लिपाई करूँगा तो मैंने पैड़ मेरी खुद ने बनाई है तो आप देखते रहेंगे कि पैड़ ने बोल इनां charged कि अपको बैनामे कुलेजिए खुड़ के बिंटर ना लगें और यह कहना जाता हूँ कि पैड़ कुल सही होने चाहिए तो हगेस्सार अगर मेरी वाथ आपको च्छी लगें तो नाई करें क मेंट करेंट अ शस्ट्राइब करें सब् करें ने वाद मैं में को थोड़ा सीन निच्चे से आपको दिखा दूँगा कि आपको पता पढ़ जाए कि बाइसाब किते उंचाई पे हैं तो कई बारी हम को ऐसे 44 45 45 पूट उंचा हो जाना पड़ता है तो हम खुद बेड बनाते हैं तो जब हम हम रिपरों पर काम चुड़ते हैं तो हमारा काम कि नुक्सान की हो जाये मज़र को रसी कच्ची बांढ़ यह थी बाहां से बान दे इसा ऐसा जो खराब हुस कहीं मिश्ट्री चेकरते कि बली का साहरा लेता है तो बली का साहरा गलत होता है जैसे कि ज़िए बर्की होते हैं, वह भी दिल्ट होते हैं उसमें गांट होती है तो गांट कभी भी जवाग देती है तो इसके लिए पेड़ के लिए सबसे अची बात है कि पांस नायब मासू तो वह ठेड के लिए बहुत अच्छा रहता है तो यही कहना चाहता हूं कि अजर हमारी पैड़ सही होगी तो हमारे काम बिल्कुल सही होगा ज़िए वह काम टचाज पुटो या फिस्पन पुटो कोई दिकत नहीं है कि अजर देड़ दिकत अच्छाई है प्रूपटाँ एग्लेग पड़ करेंगं प्रॉबाट करेंग जनायग प्रॉपटा टार्वरों लार्डों करेंग अलमलन ही कोपा भ्रूपटाग जनायग करेंग टार करेंग